Hello friends, welcome back to my channel. आज मैंने आप लोग से चीज़ी chicken pasta ki recipe share कर रही हूँ। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर आप मेरे चैनल पर पहली दफ़ा आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। इससे आपको मेरी न्यू रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। दो सौ ग्राम Pasta लिए हैं और Pasta को मैंने पहले से नमक के पानी में बॉईल कर लिया है। तो अब यहाँ पे हम कुछ वेजिटेबल लेंगे। वेजिटेबल में मैंने यहाँ पे गाजर और शिमला मिर्च लिए हैं, आप कोई भी वेजिटेबल यूज़ कर सकती हैं। और साथ में मैंने चॉप किया हुआ प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्चा लिए। अब बनाना स्टार्ट करते हैं। एक कढ़ाई लेंगे और उसमें तीन टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल डालेंगे और साथ में एक बटर का टुकड़ा डालेंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब यहाँ पे चॉप किया हुआ अदरक, लहसुन और साथ में हरी मिर्चा चॉप किया हुआ डालेंगे। थोड़ा हम देर हम इसको सौटे करेंगे। सौटे करने के बाद अब हम इसमें प्याज चॉप किया हुआ प्याज डालेंगे। अब साथ में प्याज को भी सौटे करेंगे हम। यहाँ पे प्याज है ना मेरा सॉफ्ट हो गया है। अब यहाँ पे हम अपना वेजिटेबल डालेंगे, जैसे शिमला मिर्च और गाजर। यहाँ पे मैंने दो शिमला मिर्च चॉप किया हुआ डाले हैं और दो गाजर चॉप किया हुआ डाले डाले हैं। अब हम इसको भी सौटे करेंगे दो मिनट के लिए। तो यहाँ पे मेरा सौटे हो रहा है। दो मिनट सौटे करने के बाद हम यहाँ पे तीन टीस्पून हम white vinegar डालेंगे और दो टीस्पून हम soya sauce डालेंगे। अब मैंने यहाँ पे चार टेबलस्पून भर के टमाटो सॉस लिए। आप Pasta में टमाटो सॉस अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकती हैं, आपको जैसा पसंद है। तो यहाँ पे मैंने चार टेबलस्पून भर के टमाटो सॉस ले लिए और दो टेबलस्पून हम भर के हम शेज़वान चटनी लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ले लिया शेज़वान चटनी। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी से ही कितना यमी लग रहा है ना देखने में। चीज़ी chicken pasta खाने में बहुत ही tasty लगता है। आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी।
अब यहाँ पर हम Pasta masala डालेंगे। मैंने यहाँ पे दो पैकेट Pasta masala लिए, दोनों को मैं डाल दूँगी और अब इसको मिक्स कर लेंगे। Pasta masala से जो है Pasta का जो कलर है और उसका जो टेस्ट है बहुत अच्छा आता है। मैं रिकमेंड आपको ज़रूर करूँगी कि जब भी आप Pasta बनाएं आप Pasta masala ज़रूर ऐड करें अपने Pasta recipe में। तो अब यहाँ पे हम half tablespoon black pepper powder लिए, इसको भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब मिक्स करने के बाद हम थोड़ा सा नमक डालेंगे वेजिटेबल के टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि हम Pasta में भी ऐड किए थे नमक बॉईल करते वक्त और सॉस में भी नमक होता है, तो हम ध्यान से नमक ऐड करेंगे। अब यहाँ पर हम Pasta जो बॉईल किए हुए हैं वो ऐड करेंगे। तो अब अच्छे से मिक्स कर लेते हैं Pasta को मसाला में। देखिए कितना अच्छा कलर आया Pasta masala से, सॉस से। Pasta को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम यहाँ पर हम चिकन डालेंगे। चिकन को हम पहले से हम मैरिनेट कर लिए थे मसाला में, उसके बाद हम इसको फ्राई कर लिए। अब यहाँ पे चिकन को हम छोटे छोटे टुकड़े में श्रेड कर लिए हैं। देख सकते हैं कितना छोटा छोटा चंक्स है। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब यहाँ पे हम चीज़ डालेंगे। मेरे पास चीज़ स्लाइस था, आपके पास कोई सा भी चीज़ हो, मोज़रेला चीज़ हो, आप मोज़रेला चीज़ डालिए। मेरे पास यही था तो मैंने यही यूज़ किया है। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे चीज़ को Pasta में। और अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लिए मेरे चैनल को। और आपको ये Pasta कैसा लगा आप ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। तो यहाँ पे मैंने मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे इसको ढक के पकाएंगे ताकि जो वो चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए और है ना Pasta में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे मेल्ट हो चुका है। हम एक बार और चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे, ऊपर नीचे कर लेंगे Pasta को। Pasta मेरा तैयार है। अब हम सर्व करके आपको दिखलाते हैं। तो लग रहा है ना देखने में यमी, यकीन मानिए बहुत ही tasty बना था। आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। इससे आपको मेरी न्यू रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएगा। Thank you, bye bye and take care.